Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज सिंपल सीधी पट्टी की हेल्प से हम ये देखें इस तरह की कान्हा की ड्रेस बनाने वाले हैं। इसी में हमारी चोली और घेर दोनों है और आज मैंने बिना इलास्टिक के आपको बताया है, बहुत इजी होने वाला है। आप लोग काफ़ी टाइम से कमेंट कर रहे थे कि बिना इलास्टिक के बताएं। सभी साइज में मेजरमेंट चार्ट साथ मैंने आपको समझाया है। सबसे पहले हम इस तरह से नेक पे बांधेंगे। नेक पे बांधने के बाद ये देखें मैं घेर को बांधूंगी नीचे वाली, और वो भी हम एक्सचेंज करके बांधेंगे। ये इस तरह से एक्सचेंज करके बांध लेने से फिटिंग जो है वो अच्छी आती है। बैक से भी देख के बहुत अच्छी लगती है ड्रेस और फ्रंट से तो अच्छी लगती ही है। ये इस तरह से मैंने बांध दिया है। आप डोरी थोड़ी सी और बड़ी रखेंगे तो आप इसे पीछे से भी बांध पाएंगे। आप देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं कान्हा जी, बहुत खूबसूरत लग रही है। और बैक से भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए ये पूरी कवर है। आप चाहें तो इन दोनों पे इस तरह से पकड़ के और पिन कर सकते हैं। अंदर की साइड से चाहें तो कर सकते हैं और चाहें तो बाहर की साइड से कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं पीछे से भी हमारी फ्रॉक कितनी सुंदर लग रही है और फ्रंट से मैं आपको दिखा देती हूँ, ये बहुत खूबसूरत लग रही है। डोरी जो है वो हम थोड़ी थोड़ी और छोटी कर लेते हैं, ये इस तरह से बस। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। बहुत खूबसूरत सी ड्रेस बन के रेडी हुई है। आप इसे किसी भी साइज में बना सकते हैं। ये देखिए गाइस, सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये फैब्रिक लिया है। अगर मैं आपको इसकी लंबाई बताऊँ तो देख सकते हैं आप, ये ग्यारह इंच है और जो चौड़ाई है वो हमारी साढ़े चार इंच है। ये मैं बना रही हूँ छः नंबर के कान्हा के लिए। तो छः नंबर के कान्हा के लिए ग्यारह इंच लंबाई और साढ़े चार इंच चौड़ाई मैंने रखी है। सभी साइज पे आप मेजरमेंट देख लीजिए। सबसे पहले हम लंबाई ही देखते हैं। जीरो साइज़ में पाँच इंच लंबाई रखनी है, एक नंबर में छः इंच, दो नंबर में सात इंच, तीन नंबर में आठ इंच, चार नंबर में नौ इंच, पाँच नंबर में दस इंच, छः नंबर में ग्यारह इंच, सात नंबर में बारह इंच, आठ नंबर में तेरह इंच, नौ नंबर में चौदह इंच और दस नंबर में सोलह इंच रखेंगे। और जो चौड़ाई है जीरो साइज़ में ढाई इंच, एक नंबर में तीन इंच, दो नंबर में साढ़े तीन इंच, तीन और चार नंबर में चार चार इंच, पाँच और छः नंबर में साढ़े चार चार इंच, सात नंबर में पाँच इंच, आठ नंबर में छः इंच, नौ नंबर में सात इंच और दस नंबर में हमें आठ इंच रखनी है। अब इसकी कटिंग हमें कैसे करनी है, लंबाई वाले हिस्से से ही हम इसे मोड़ लेंगे। मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये देखें, ये इस तरह से हमें मोड़ लेना है। आधे पे से मार्क आ जाएगा, जिससे हमें इसका आधा पता चलेगा। ये देखिए, ये हमने मोड़ लिया है, ये हमारे पास आधे का मार्क आ गया है। अब हमें क्या करना है, इसे देखिए ये इस तरह से मोड़ना है। आप एक, एक और यहाँ पे मार्क कर सकते हैं। पहले ये ऐसे सेंटर में मार्क लगा लीजिए। देखिए लंबाई और चौड़ाई दोनों से हमने सेंटर में मार्क लगा लिया है। अब क्या करना है, इसे हम सेंटर वाले मार्क तक मोड़ेंगे। इधर से भी हमें सेंटर वाले मार्क तक मोड़ना है, फिर हमें इसे एक दूसरे के ऊपर मोड़ लेना है। आप अच्छे से मोड़िए देख के, जिससे ये सरके नहीं इस पे।
ये इस तरह से ये हमने मोड़ लिया। ये देखिए यहाँ पे है हमारा सेंटर वाला मार्क, आपको समझ आ रहा होगा जो हमने सबसे पहले लगाया था ये बीच वाला है। अब हमें यहीं पे इसकी कटिंग करनी है। तो देखिए कैसे कट करेंगे। ये जो हमने सेंटर में मार्क लगाया है हम यहीं से ऐसे तिरछाई से कट कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं इस तरह से एक तिरछी लाइन आप ड्रॉ कर लीजिए। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक मैंने तिरछी लाइन ड्रॉ कर दी है, ये यहाँ से है और यहाँ पे जो है ये मैं ऐसे हल्का सा इसे चौड़ा कर लूँगी। बस इसे हमें यहीं से कट करना है। आपको कट करके भी दिखाती हूँ। ये देखें, ये ऐसे पूरा यहाँ तक ये हमने कटिंग कर दी है। अब हम इसे खोल देंगे। खोलने के बाद कुछ इस तरह का आपको पीस मिलेगा। हमें क्या करना है, यहाँ से ये हिस्सा कट करके हटा देना है, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। इस साइड से भी हमें वही हिस्सा कट करके हटाना है, ये इस तरह से। ये देखिए मैंने कट करके हटा दिया है। अब हमें अपना मेन फैब्रिक ले लेना है। मेन फैब्रिक को हम इस तरह से रखेंगे। सीधी साइड है मेन फैब्रिक की, सीधी साइड के ऊपर हमें अस्तर रखना है और हम इसे सिल लेंगे। कैसे सिलेंगे, यहाँ से सिलाई स्टार्ट करेंगे, पूरा यहाँ से यहाँ और यहाँ, इतनी दूर हमें सिलाई लगानी है। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये सिलाई जो है वो लगा दी है। अब हम अपना मेन फैब्रिक जो है वो कट कर लेंगे, ये इस तरह से ये हमने कट कर दिया। आप देखें एकदम इजी है गाइस, अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एकदम आसान तरीका बता रही हूँ। ये देखिए इसे हम सीधा कर लेंगे ऐसे करके, और सीधा करने के बाद इस पर हम अब चारों साइड से एक बार सिलाई लगा लेंगे। उससे क्या होता है, बार बार आपको प्रेस लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आपका हो जाएगा। ये देखिए सारी कुनाई मैंने निकाल दी। अब इसमें मैं चारों साइड से पूरा सिलाई लगाऊंगी। चलिए लगाती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे सिल दिया है। अब हमें यहाँ पे फ्रिल अटैच करनी है। आप चाहें तो एक छोटी सी लेस लगा के ऐसे भी छोड़ सकते हैं और बाकी आगे का काम करें, और फ्रिल अटैच करना चाहें तो आप भी अटैच कर सकते हैं। फ्रिल अटैच करने के लिए मैंने यहाँ पे 40 इंच लंबाई और 4 इंच चौड़ाई का ये कॉटन का फैब्रिक लिया है। आप देख सकते हैं सेम फैब्रिक है हमारा। इसे मैंने डबल करके प्रेस कर लिया है। इसकी जो खुली हुई साइड है इधर से ही हम अपनी फ्रिल बनाना स्टार्ट करेंगे। आप देख लीजिए कैसे बनानी है। ये देखें बहुत ज़्यादा एक दूसरे के ऊपर चढ़ा के हम अपनी प्लेट नहीं बनाएंगे, ये इस तरह से करके हमें सिल लेना है। बस बहुत इजी है, आसानी से आप इसे बना सकते हैं। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सिंपल आपको कॉटन का फैब्रिक चाहिए और आपकी जो ड्रेस है वो बन के रेडी हो जाएगी। तो चलिए मैं यहाँ पे अपनी पूरी प्लेट बना लेती हूँ। प्लेट बना के हमें इसे इतना ही चौड़ा करना है, यहाँ से यहाँ तक।
ये देखिए मैंने यहाँ पे प्लेट बना ली है। अब अपना ये पीस लेंगे, इस पर हम इस तरह से इसे ऐसे करके रखेंगे और यहाँ पे हम एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी है और हम इसे इस तरह से ऐसे खोल देंगे। खोलने के बाद हम यहाँ पे भी एक ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। चलिए लगाती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे सिल दिया। अब मैंने यहाँ पे ये डेढ़ इंच की पट्टी ली है, इसे हम डोरी बनाएंगे। तो इस तरह से मोड़ के हमें एक डोरी बना लेनी है और अपनी डोरी को हम यहाँ ऊपर नेक पे रख के सिलेंगे। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे डोरी लगा दी है। मैंने एक लंबी सी डोरी और भी बना ली है। इसे देखें कितनी इतनी लंबी है हमारी। हमें क्या करना है, सुई धागे से मैं आपको बता रही हूँ आज। आप ही लोग कमेंट कर रहे थे कि हमें इलास्टिक के बिना बताएं, तो देखिए बिना इलास्टिक के बता रही हूँ। इस तरह से हम यहाँ पे पहले अपने सुई को अच्छे से, धागे को अच्छे से फंसा लेंगे। ये देखिए मैंने फंसा लिया एकदम, ये देखिए स्टार्टिंग वाले हिस्से पे। और यहाँ पे हम ऐसे छोटी छोटी सी सिलाई लगाएंगे, एकदम सीधी सी। ये देखिए यहाँ से ये इधर तक आएगी। तो हमें इस तरह से लगानी है, थोड़ा सा ऊपर से ही लगाएंगे, बहुत नीचे से नहीं। ये ऐसे करके हमें सिल देना है, एकदम सिंपल सीधा सिलते चले जाना है। इसी में हमारी घेर और चोली दोनों चीज़ आ जाएगी। अगर आप बिगनर भी हैं गाइस तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इलास्टिक ही लोगों को ज़्यादा वो लगती है क्योंकि कुछ लोगों को मिल नहीं पाती है या फिर मार्केट नहीं जा पाते हैं जो भी। तो काफ़ी टाइम से कमेंट आ भी रहा था कि बिना इलास्टिक के बताएं, तो मैंने आज आपको बिना इलास्टिक के ड्रेस जो है वो बता दी है, आप देख सकते हैं। इसे हम कितना टाइट करेंगे मैं आपको बता देती हूँ। ये छः नंबर का कान kanhaji का है, इसलिए मैं इसे छः इंच लंबा रखूँगी। ये हमारी कमर वाला हिस्सा है, ये आप देख सकते हैं। ये हमारा अभी साढ़े छः इंच है, हाफ इंच मैं इसे और इस तरह से करती हूँ और नॉट लगा दूँगी। बस अभी मैं आपको सभी साइड में बता देती हूँ कि यहाँ पे आपको कमर कितने इंच रखनी है। तो ये मैंने छः नंबर के लिए छः इंच रखी है। तो देखिए यहाँ पे आपको जीरो साइज़ में कमर तीन इंच रखनी है, एक नंबर में साढ़े तीन इंच, दो नंबर में चार इंच, तीन नंबर में साढ़े चार इंच, चार नंबर में पाँच इंच, पाँच नंबर में साढ़े पाँच इंच, छः नंबर में छः इंच जैसा हमने यहाँ पे रखा है, सात नंबर में साढ़े छः इंच, आठ नंबर में सात इंच, नौ नंबर में साढ़े सात इंच और दस नंबर में हम आठ इंच रखेंगे। तो यहाँ पे हमारी कमर जो है वो हो गई है। अब हमने ये जो पट्टी रेडी की है इसे हम इसी के ऊपर रख के और सिल देंगे। तो यहाँ पे हमारे धागे की सिलाई जो है वो कवर भी हो जाएगी और हमें बेल्ट भी मिल जाएगी। तो चलिए मैं सिल लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि हमें क्या करना है।
ये देखिए गाइस, यहाँ पे हमारी ड्रेस जो है वो रेडी हो गई है। ये ऊपर से हमारे चोली वाला हिस्सा है और ये हमारे कमर पे आएगा। अब चलिए मैं आपको इसे पहना के दिखा देती हूँ। सभी साइज़ में आपको सिलाई ऐसे ही करनी है, जहाँ पे जो मेजरमेंट चेंज रहेगी मैंने आपको बता दी है। तो ये देखिए गाइस, हमारी ड्रेस बहुत सुंदर लग रही है। आप देख सकते हैं कितने क्यूट लग रहे हैं कान्हा जी। अभी मैंने इसे छः नंबर को पहनाई है, बट सेम ड्रेस पाँच नंबर को भी आ जा रही है। आप पाँच नंबर को भी पहना सकते हैं। आप बैक से भी देखिए कितना अच्छा सा लुक आ रहा है, पूरी कवर है, कहीं से भी खुली नहीं रहेगी और समर्स के लिए एकदम कंफर्टेबल है। बिना इलास्टिक के हमने इसे बनाया है। इसे पहना के मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है। अगर आपने स्टार्टिंग में वीडियो स्किप कर दिया है तो जाके चेक कर लीजिएगा। अब मैं आपको मिलूंगी इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।